नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपका दोस्त Kavi Aadi Ganesh, स्वागत करता हूं आप सभी का। ये कक्षा 12 की अपनी आरोह भाग 2 जो पुस्तक चल रही है उसका 9वां अध्याय चल रहा है और कल की कक्षा के अंदर firaq gorakhpuri साहब की जो रुबाइयाँ हैं उनको हमने देखा था और आज की कक्षा के अंदर जो firaq gorakhpuri साहब की जो गज़ल दी गई है इस अध्याय के अंदर उसका भावार्थ है जो हम देखेंगे। इसके अंदर उर्दू के, अरबी, फारसी के कई अल्फाज जो दिए गए हैं उनका भावार्थ आपको अच्छे से मैं समझाता चलूँगा। तो पहला यहाँ पर गज़ल का शेर है कि नौरस गूंचे पंखुड़ियों की नाजुक गिरहें खोले है, या उड़ जाने को रंगोबू गुलशन में परतोले है। यहाँ पर देखिए साहब, जो नौरस है, नौरस यानी नया रस। पहले कुछ शब्दों का आप अर्थ देख लीजिए। नौरस यानी नया रस, गूंचे जो है इसका अर्थ हो जाता है साहब गुंचे का कली, ठीक है। गिरहें यानी गांठें, गिरह यानी क्या हो जाएगा, गांठें। यहाँ पर देखिए भी इसका अर्थ कि नौरस गूंचे पंखुड़ियों के नाजुक गिरहें खोले है, या उड़ जाने को रंगोबू गुलशन में परतोले हैं। यहाँ पर शायर ने क्या किया, प्रकृति का चित्रण किया है, प्रकृति का मनोहारी चित्रण किया। और शायर कहता है कि जो बसंत ऋतु आई है उसके आगमन से क्या हुआ है कि नौरस नया रस गूंचे पंखुड़ियों के नाजुक गिरहें खोले। प्रकृति के बसंत ऋतु आने के आगमन के साथ ही नई नई रस से भरी हुई जो पंखुड़ियाँ फूलों की, वो अपने नाजुक है जो नर्म है जो गांठें हैं जो खोल रही है। और या उड़ जाने को रंगोबू गुलशन में परतोले है, या फिर उन कलियों के अंदर जो बंद है रंग व खुशबू, या उड़ जाने को रंगोबू रंग और उनके अंदर जो बंद है खुशबू, वो अब भी बाग में उड़ने के लिए क्या है, पंख फैला रही है। या उड़ जाने को बाग में उड़ने के लिए जो उनके अंदर बंद रंग व खुशबू है वो बाग में उड़ने के लिए क्या अपने पंख है जो फैला रही है, पर तोले है, ठीक है। यानी कि नई नई कोपलें आ गई है बाग में और कलियां जो खिल उठी है और उनके रंग व खुशबू से सारा बगीचा है जो महक उठा है। इस शेर का है जो यहाँ पर कंप्लीट भावार्थ ये हो जाए कि नई नई कोपलें खिल उठी है और उनके रंग व खुशबू से पूरा बगीचा क्या है, महक उठा है। और जो कल भी मैंने बताया था कि गज़ल के अंदर जो पहली दो पंक्तियाँ होती है उनको कहा जाता है मतला। हालांकि परीक्षा के अंदर पूछा नहीं जाएगा, फिर भी ध्यान में रखिएगा। पहली जो दो पंक्तियाँ होती हैं उनको मतला कहा जाता है और जो आखिर की दो पंक्तियाँ होती हैं जिसके अंदर शायर की छाप देखने को मिलती है, शायर का नाम आता है, वो कहलाता है मक्ता। अगर समझ में आ रहा है, वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा आप। अगला जो शेर है वो देखिए कि तारे आंखें झपकावे है, जर्रा जर्रा सोए है, तुम भी सुनो हो यारों सब में सन्नाटे कुछ बोले हैं। तो जर्रा जर्रा यानी कण कण, जर्रा जर्रा का क्या हो जाएगा, कण कण। अगर शब्दार्थ पूछ ले परीक्षा में, कई बार शब्दार्थ भी पूछे जाते हैं तो ध्यान में रखिएगा। शब्द जो यहाँ पर आया ये जरूर पूछा जा सकता है। शब यानी रात, शब यानी रात, ठीक है। अब देखिए तो तारे आंखें झपकावे है, जर्रा जर्रा सोए है। तो इन पंक्तियों में शायर क्या कहता है, जो रात है तारों भरी, उसका वर्णन कर रहा है। शायर कहता है कि रात में आसमान में हजारों तारे हैं जो टिमटिमा रहे हैं। तारे आंखें झपकावे है जर्रा जर्रा सोए। तो तारे आंखें झपकावे से तात्पर्य जो तारे है वो आंखें जैसे झपकती उसी प्रकार टिमटिमा रहे हैं। और जर्रा जर्रा सोए यानी जो पृथ्वी का कण कण है वो क्या है, सोया है। पृथ्वी का कण कण तो सोया हुआ है और आसमान के अंदर शीतल चांदनी रात के अंदर जो ये तारे हैं टिमटिमा रहे हैं, इस तरीके से लग रहे हैं कि जैसे आंखें झपका रहे हैं तारे। ठीक है, तुम भी सुनो हो यारों सब में सन्नाटे कुछ बोले हैं। और ऐसे में शायर कह रहा है कि तुम भी सुनो ये दोस्तों, रात की ये शांति या खामोशी हमसे कुछ कहना चाहती है। तुम भी सुनो हो यारों, कि तुम भी सुनो दोस्तों, ये रात की जो शांति है, सब सब यानी रात में सन्नाटे कुछ बोल, रात का जो ये सन्नाटा है, सब यानी रात, सन्नाटे यानी शांति, जो रात का ये सन्नाटा है इसको तुम ध्यान से सुनो, ये है जो हमें कुछ कहने की जो कोशिश है जो कर रहा है। ठीक है, छंद पूछ ले, गज़ल छंद में है, उर्दू फारसी भाषा का प्रयोग किया है। जर्रा जर्रा जो आया यहाँ पर अगर ये पूछ ले अलंकार तो पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। सन्नाटे का बोलना यहाँ पर बहुत अच्छा आया, यहाँ पर सन्नाटे कुछ बोले, अगर पूछ लिया जाए सन्नाटे का बोलना यहाँ पर कौन सा अलंकार हो जाएगा, तो एक तो मानवीकरण भी हो जाएगा सन्नाटे का बोलने से कि सन्नाटा किस प्रकार बोल सकता है, बोलने का काम तो मनुष्यों का होता है, तो ये उस प्रकार से मानवीकरण भी हो जाएगा। और देखिए एक तो सन्नाटा है और सन्नाटा भी फिर बोल रहा है, तो यहाँ पर विरोधाभास अलंकार भी हो जाएगा। विरोधाभास भी है ना, कल वाले पिछली वाली क्लास में हमने देखा था, विरोधाभास हो जाएगा यहाँ पर कि जल के अंदर जो आग लग रही है, अब जल में किस प्रकार आग लग सकती है, तो वहाँ पर <coughs> विरोधाभास था और यहाँ पर भी सन्नाटे कुछ बोले, सन्नाटा भी और फिर बोल भी रहा है, तो ये दोनों चीज़ एक साथ नहीं हो सकती, तो यहाँ पर कौन सा अलंकार हो जाएगा, विरोधाभास अलंकार भी हो जाएगा। और तारों का यहाँ पर मानवीकरण भी किया कि तारे आंखें झपकाए, आंखें झपकाने का काम तो अपने मनुष्यों का है, ये झपकाते हैं, तारे आंखें किस प्रकार से झपका सकते हैं, तो यहाँ पर क्या किया गया, मानवीकरण किया गया, तो मानवीकरण अलंकार यहाँ पर हो जाएगा। ये चीज़ें आप ध्यान में रखिएगा थोड़ी सी। अगला शेर देखिए कि हम हो या किस्मत हो, हमारी दोनों को एक ही काम मिला। हम हो या कि किस्मत हो, हमारी दोनों को एक ही काम मिला, किस्मत हमको रो लेवे है, हम किस्मत को रो ले हैं। देखिए साहब, यहाँ पर क्या इन पंक्तियों के अंदर शायर जो है कर्म करने, बिना कर्म किए हुई फल की इच्छा रखने वाले जो लोग होते हैं उन पर कटाक्ष कर रहा है कि काम कुछ नहीं करना, पढ़ना लिखना नहीं है, फिर भी नौकरी लगनी है, खाना वाना बनाना नहीं है और फिर भी यार रोटी बढ़िया सी मिल जाए तो बात ठीक है मामला। तो वो चक्कर है कि बेटे बेटे मुंह में निवाला चला जाए, तो बिना कर्म करे जो फल की इच्छा रखते हैं उन पर व्यंग्य करते यहाँ पर कहता है कि हम हो या किस्मत हो हमारी, दोनों को एक ही काम मिला है। यानी कि मुझे और मेरी किस्मत दोनों को क्या एक ही काम मिला है। और क्या किस्मत हमको रोले हुए है और हम किस्मत को रोले हैं। दोनों को क्या काम मिला है, मुझे और मेरी किस्मत को क्या काम मिला है दोनों को, कि किस्मत तो मुझे कोसती रहती है कि तूने ढंग से पढ़ाई वढ़ाई की नहीं, तूने ढंग से काम किया नहीं, तुझे कैसे मिलता, और मैं किस्मत को कोसता रहता हूँ कि मेरा तो भाग्य ही ऐसा है, किस्मत ही ऐसी है। ये शेर से आप मोटिवेशन ले सकते हैं, प्रेरणा ले सकते हैं। मतलब दरअसल ये शायर क्या कहना चाहता है इन पंक्तियों के अंदर, इस शेर के अंदर, कि अपने किस्मत को कोसते रहते हैं कि उन्हें जो चाहिए था वो उनकी किस्मत में नहीं है या किस्मत ने नहीं दिया उन्हें, और शायद की शायर की किस्मत शायर को कोसती है कि उसने कभी पूरी मेहनत से पूरी कोशिश की नहीं, पूरा कर्म किया ही नहीं, जो तू चाहता था वो प्राप्त हो जाता। इसलिए शायर और उनकी जो किस्मत है कभी एक दूसरे को कोस कर, कभी रो रो कर एक दूसरे को अपना दर्द है जो बयां करती रहती है। इस प्रकार से शेर का भावार्थ हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा है, और लाइक शेयर नहीं किया तो ज़रूर कर दें आप, और पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब भी कर लेना। और टेलीग्राम चैनल का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगा, कवि आदि गणेश हिंदी नाम से, जिस पर पाँच हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़े हैं, पाँच हज़ार पचास या अस्सी के तकरीबन हो चुके होंगे अभी, ठीक है। अगला शेर है, जो मुझको बदनाम करे है काश वे इतना सोच सके। बड़ा कमाल का शेर है कि जो मुझको बदनाम करे है काश वे इतना सोच सकें, मेरा पर्दा खोले है या अपना पर्दा खोले है। देखिए साहब, ऊपर वाले शेर के अंदर जो है अपने किस्मत का रोना, यहाँ पर मानवीकरण अलंकार है, और हम हो या किस्मत हो हमारी, यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है, ठीक है। जो मुझको बदनाम करे है काश वे इतना सोच सके, मेरा पर्दा खोले है या अपना पर्दा खोले है। इन पंक्तियों के अंदर शायर कहना चाहता है अपनी कमियों को लोग देखे बिना ही, अपनी कमियों को देखे बगैर ही सदा दूसरों की बुराई करने वाले जो लोग हैं उन पर कटाक्ष कर किया गया है। यहाँ पर अपनी कमियां खुद की नहीं देखते कि मारवाड़ी में कहा पगा बढ़ती कौन दिखे डूंगर बढ़ती दिखे है, तो अपनी कमियों को देखे बगैर दूसरों की हम कमियां निकाल देंगे, यार वो तो ऐसा वैसा, अरे तू पहले खुद को तो देख। तो उस पर उन्हीं पर कटाक्ष किया कि जो लोग मेरी बुराई कर मुझे बदनाम करने की कोशिश करें ना, जो मुझको बदनाम करें, जो लोग मेरी बुराई करें मुझे बदनाम करने की कोशिश करें, काश वे इतना सोच सके, वो थोड़ा बहुत तो ध्यान रखे, थोड़े बहुत तो अपने बारे में सोचे कि वो इतना समझ पाते कि वो मेरा बुरा नहीं सोच रहे बल्कि अपना ही बुरा कर रहे हैं। मेरा पर्दा खोले है या अपना पर्दा खोले है। यानी कि शायर यहाँ पर कहना चाहता है कि वो लोग जो दुनिया के सामने मेरी बुराई कर मुझे बदनाम कर रहे हैं, आज मुझे नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, मेरे लिए कुछ अनाप शनाप बके जा रहे हैं, बोले जा रहे हैं, वो बल्कि अपना असली रूप है जो दुनिया को दिखा रहे हैं, मतलब अपना ही नुकसान कर रहे हैं। लोगों को भी पता चल रहा है कि ये देखो कि उसके प्रति क्या सोच रख रहा है, तो मुझे बदनाम नहीं करे, अपनी जो असलियत है वो है जो सबके समक्ष है जो प्रस्तुत कर रहे हैं, बयां कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि आपको ये तो मालूम ही होगा, ये सत्य है बिल्कुल सर्वविदित कि जो व्यक्ति आज आपके सामने दूसरों की बुराई कर रहा है, हो सकता है वो व्यक्ति कल दूसरों से आपकी भी बुराई कर सकता है, तो ये आपको समझना है जो ज़रूरी है, ठीक है।
अगला शेर देखिए, ये कीमत भी अदा करे हैं हम बदरुस्ती बदरुस्ती ए होशो हवास, तेरा सौदा करने वाले दीवाना भी होले है। तो यहाँ पर ये बदरुस्ती ए होशो हवास है विवेक के साथ। ये अगर पूछा जाए बदरुस्त यानी होता है विवेक के साथ हो जाएगा आप, ठीक है, विवेक के साथ में, होशो हवास विवेक के साथ में, ठीक है। यहाँ पर देखिए शायर क्या कह रहा है, ये कीमत भी अदा करें हम बदुरुस्ती ए होशो हवास, तेरा सौदा करने वाले दीवाना भी होले है। इन पंक्तियों में शायर अपनी जो प्रिय है, प्रेमिका है, उसके वियोग से दुखी है और वहाँ पर आगे क्या कहता है कि मैं इस वक्त तुमसे बहुत दूर हूँ, मैं इस वक्त ये कीमत भी अदा करें हम बदरुस्ती ए होशो हवास कि मैं इस वक्त तुमसे बहुत दूर हूँ, जिसकी कीमत मैं पूरे विवेक के साथ में होशो हवास के साथ में जो चुका चुका हूँ, अदा कर चुका हूँ, और तेरा सौदा करने वाले दीवाना भी होले हैं। तो ये जो मैं तुमसे दूर होने की जो कीमत है, तुमसे प्रेम करने की जो कीमत है, वो मैं होशो हवास पूरी अदा कर चुका हूँ, चुका चुका हूँ या चुका रहा हूँ ये कीमत। यानी कि शायर अपनी प्रिया के वियोग में दुखी और आंसू बहाकर अपने प्रेम की जो कीमत है वो अदा कर रहा है। तो ये जो दीवाना है, ये सौदा यहाँ पर ये हो रहा है कि तेरा सौदा करने वाला वो दीवाना भी हो ले, बिल्कुल पागल हो गया। तो शायर यहाँ पर और हम इसको और सरल करें कि तुमसे मैं अथाह प्रेम करने वाला या पागल हो जाते हैं प्रेम के अंदर, वो प्रेम में लोग अक्सर अपने क्या है सुध बुध खो जाते हैं, पागल हो जाते हैं, दीवाने हो जाते हैं। और दीवाने होने के बाद में अथाह प्रेम करने वाले लोग पूरी तरीके से पागल हो जाते हैं और वो कि तुमसे जो मैं प्रेम कर रहा हूँ वो पूरे होशो हवास में वो उसकी कीमत भी है जो मैं अदा कर रहा हूँ, मारा मारा फिर के वियोग के अंदर भटक रहा हूँ। अगला शेर देखिए साहब कि तेरे गम का पासे अदब है, कुछ दुनिया का ख्याल भी है, सबसे छिपा के दर्द के मारे चुपके चुपके रोले है। पासे अदब यानी लिहाज होता है, पासे अदब ध्यान में रखना, पासे अदब यानी लिहाज, ठीक है, कायदा। देखिए साहब यहाँ पर क्या कह रहा है शायर कि तेरे गम का पासे अदब है, कुछ दुनिया का ख्याल भी है, सबसे छिपा के दर्द के मारे चुपके चुपके रोले हैं। तो शायर अपने प्रिया से दूर है और क्या कहता है कि तुम तुझे मुझे तुमसे बिछड़ने का अथाह दुख है, मुझे तुमसे बिछड़ने का जो दुख है वो बहुत ज़्यादा है, इस दुख का मैं सम्मान करता हूँ, तेरे गम का पास है अदब, तुम्हारे इस दुख का मैं सम्मान करता हूँ, लिहाज करता हूँ, अदब करता हूँ, कुछ दुनिया का ख्याल भी और मुझे इस दुनिया का ख्याल भी है, सबके सबसे छिपा के दर्द के मारे चुपके चुपके रोले हैं, इसलिए मैं अपने दर्द को क्या सबसे छुपा कर चुपचाप अकेले में रोता हूँ, मेरे प्रेम का वियोग का सबके समक्ष जो ढिंडोरा नहीं पीटता मैं। अर्थात शायर अपने दुख को क्या दुनिया वालों को दिखाकर उसका जो मजाक नहीं बनवाना चाहता कि मैं अंदर ही अंदर रो लेता हूँ छुप छुप कर। तो शायर नहीं चाहता कि दुनिया वाले उसकी प्रिया के बारे में, प्रेमी की प्रेमिका के बारे में जो गलत बात करे तुम्हारे बारे में, ठीक है। चुपके चुपके में यहाँ पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है और वियोग श्रृंगार रस देखने को मिलता है शेर के अंदर।
अगला शेर देखिए कि फितरत का कायम है तवाजुन आलमे हुस्नो इश्क में भी, फितरत का कायम है तवाजुन आलमे हुस्नो इश्क में भी, उसको उतना ही पाते हैं खुद को जितना खोले हैं। फितरत यानी आदत होती है, फितरत का क्या अर्थ होता है साहब? आदत, ठीक है। तवाजुन यानी होता है संतुलन, तवाजुन यानी क्या होता है? संतुलन, बैलेंस, ठीक है मामला। देखिए साहब शायर क्या कहते हैं कि फितरत का कायम है तवाजुन आलमे हुस्नो इश्क में भी, कि दुनिया में प्रेम और सौंदर्य का क्या आपस में एक संतुलन होता है। फितरत का कायम है तवाजुन आलमे हुस्नो इश्क में भी, कि दुनिया में प्रेम और जो सौंदर्य, प्रेम जो है, हुस्नो इश्क जो है, उस हुस्नो इश्क का, उस सौंदर्य का और आपस में क्या होता है, प्रेम और सौंदर्य आपस में क्या होता है, एक संतुलन होता है, तवाजुन होता है बिल्कुल। और जो उसको उतना ही पाते हैं खुद को जितना खोले हैं, और जो जितना अपने आप को प्रेम के लिए समर्पित कर देता है वो उसके बदले में उतना ही है जो प्रेम उसको मिलता है। यानी जितना आप दोगे उसे अनुरूप है जो आपको मिलेगा। यानी जो जितना दूसरों से प्रेम करता है उसे उतना ही उसे प्रेम है जो वापस लौट कर मिलता है। ये सीधी सी बात है, जिस तरीके की हम पढ़ाई करेंगे उसी अनुरूप अपना परिणाम है जो आ जाएगा साहब। तो शायर यहाँ पर और इसका सरल हम अर्थ देखें तो शायर कहता है कि साहब प्रेम और सौंदर्य संसार में भी, संसार में हमेशा एक साथ संतुलन कायम रखता है। प्रेम ही है जो संसार के अंदर कायम है जो संतुलन रखता है, सौंदर्य और प्रेम। और इससे हम उतना ही प्रेम पाते हैं जितना हम स्वयं को प्रेम के लिए क्या करते हैं, समर्पित कर देते हैं। चलिए साहब, खोकर पाने में, खोना भी और पाना भी, यहाँ पर कौन सा अलंकार? विरोधाभास अलंकार। अगला शेर है कि आबो ताब अशार न पूछो तुम भी आंखें रखो हो, और ये जगमग बेतों की दमक है या हम मोती रोले हैं। ठीक है, बेंत यानी शेर, बेंत यानी क्या होता है? शेर। आगे देखिए साहब, और आबो ताब अशार जो है चमक दमक के साथ, आबो ताब अशार यानी चमक दमक के साथ। तो यहाँ पर शायर क्या कहता है अपने पढ़ने पाठक जो है उसके, उनको संबोधित करते हुए कि आबो ताब अशार न पूछो तुम भी आंखें रखो हो, कि तुम सिर्फ मेरी शायरी की ऊपरी जो चमक धमक है ना उसको मत देखो। आबो ताब अशार, मेरे जो अशारों की जो आब ताब है, जो चमक धमक है ना, उसके बारे में ज़्यादा मत देखो। तुम खुद भी तो समझदार हो, तुम भी आंखें रखो, तुम भी आंखें रखो से तात्पर्य कि तुम खुद भी तो समझदार हो, इतना तुम्हारे भी तो आंखें, तुम्हें भी तो दिखाई दे रहा है। और ये जगमग बेतों की दमक है या हम मोती रोले हैं, इसलिए तुम सिर्फ मेरी शायरी के शब्दों के साथ मत देखो, उनके अर्थ को ध्यान से समझने की कोशिश भी करो। तो शायर क्या कहता है, जब उन्होंने असीम दुख झेला ना तो उनका हृदय रोया और उनके उनका दुख जब हृदय रोया तो आंखों से क्या है, मोती बनकर वो आंखों से बहे, तब जाकर कहीं इतनी सुंदर शायरी की रचना हुई। और जो तुमको तो जगमग मोती जो दिख रहे हैं कि यार कमाल की शायरी कर दी, कमाल के शब्द, वाह वाह गजब का शेर है, तुम तो लोग ये जगमग बहतों की चमक दमक दिख रहे तुमको, लेकिन आपको वास्तविक पता नहीं यह हम मोती रोले हैं। जब कितना पीड़ा कितना दुख सहा तब जाके ये शेर है जो गज़ल कही गई और आंखों के रूप में जब अश्रु है जो बहते रहे हैं। तो इस शेर का इस प्रकार से अर्थ हो जाएगा साहब। आंसू रूपी मोती रूपक अलंकार है, आंखें रखना एक मुहावरा है और आबोताब में यहाँ पर अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। अगला शेर देखिए कि ऐसे में तू याद आए है, ऐसे में तू याद आए है, अंजुमने मय में रिंदों को, रात गए गर्दों में फरिश्ते, बाबे गुनाह जग खोले हैं। तो यहाँ पर देखिए साहब, अंजुमने मय यानी शराब की महफिल। अंजुमने मय अगर शब्द दे दिया और पूछ लिया जाए इसका क्या अर्थ होता है, तो अंजुमने मय से अर्थ हो जाएगा साहब शराब की महफिल। रिंद कहते हैं शराबी को, ये पूछा जा सकता है रिंद से तात्पर्य, ये शायद पूछा भी गया एक बार। रिंद यानी क्या होता है, शराबी साहब, तो शराबी मस्त हो जाता है बिल्कुल। रिंद यानी होता है शराबी, ठीक है, और अंजुमने में यानी शराब की महफिल। आगे हम बात करें जो गर्दू शब्द आया, गर्दू का अर्थ होता है आकाश या आसमान। गर्दू का क्या अर्थ होता है, आकाश या फिर क्या होता है, आसमान, ठीक है, दोनों ध्यान में रखना। अब देखिए साहब कि ऐसे में तू याद आए है अंजुमने मय में रिंदों को, रात गए गर्दों में फरिश्ते, बाबे गुनाह जग खोले। तो इन पंक्तियों में शायर अपने प्रेमिका से कहता है कि जब रात बहुत अधिक गहरा जाती है, रात जब क्या है अधिक गहरा जाती है ना, तो, <coughs> तो आसमान में जो बैठे फरिश्ते इस दुनिया के गुनाहों का हिसाब किताब कर रहे होते हैं। रात गए गर्दों में फरिश्ते, बाबे गुनाह जग खोले, कि जब उस तुम मुझे उस समय याद आती है जब रात हो जाती है और उस समय जो फरिश्ते होते हैं इस दुनिया के गुनाहों का हिसाब किताब कर रहे होते हैं, तो मैं तब मैं क्या करता हूँ, मैं खाने में बैठ कर तुम्हें याद करता हूँ। अंजुमने मैं शराब खाने में बैठ कर ऐसे में तू याद आए अंजुमने मैं में रिंदों को, तो शराब खाने में है जो फिर तुम्हें तुम्हारी याद है जो आती है और तुम्हारे गम को दुख को भुलाने की है जो मैं कोशिश है जो वहाँ पर करता हूँ साहब। तो यहाँ पर जो आए ना अंजुमने मय, फरिश्ते, रिंद, बाबे गुनाह, गर्दू आदि, ये सब फारसी के शब्दों का प्रयोग किया गया है इस कविता के अंदर, इस शेर के अंदर, गज़ल के अंदर। अगला और अंतिम शेर है कि सदके फिराक। देखिए फिराक यहाँ पर नाम आ गया तो ये क्या है, मक्ते का शेर है। पहले पहले वाले पंक्तियाँ मतले का। सदके फिराक एजाजे सुखन के कैसे उड़ा ली ये आवाज़, इन गज़लों के पर्दों में तो मीर की गज़लें बोले हैं। तो इन पंक्तियों में शायर खुद की प्रशंसा करता हुआ कहता है, खुद की प्रशंसा करते हुए क्या कहता है कि हे फिराक, मैं तुम्हारी गज़लों पे फ़िदा हूँ, सदके सदके जा रहा हूँ, फ़िदा हूँ मैं तुम्हारी गज़लों पर, तुमने इतना अच्छा लिखना कहाँ से सीखा। सदके फिराक एजाज एजाज सुखन के कैसे उड़ा ली आवाज़, कि तुमने इतना अच्छा लिखना है जो कहाँ से सीखा, मैं तो, तो तुम्हारी गज़लों पे फ़िदा हूँ बिल्कुल। और तुम्हारी गज़लों को पढ़ते समय तुम्हारी गज़लों को पढ़ते समय ऐसा लगता है जैसे इन गज़लों को साक्षात्कार मीर साहब ने लिखा है। इन गज़लों को, इन गज़लों के पर्दों में तो मीर की गज़लें बोले। मीर की गज़लें बोलने से तात्पर्य, इन गज़लों को पढ़ता हूँ तो लगता है कि कहीं ये मीर साहब ने लिखी इतनी गज़ब की कमाल की है जो शायरी की, गज़ब की कमाल की गज़लें हैं जो लिखी है। मीर भी एक शायर हुए, मीर गालिब, मीर तक के मीर शायर हुए हैं, तो वो बात है। तो यानी कि फ़िराक साहब अपनी गज़लों में क्या, गज़लों की जो तुलना है, मीर साहब बहुत बड़े और जाने माने शायर हुए हैं, तो बहुत अपनी गज़लों की तुलना मीर साहब की गज़लों से है जो करते हैं। और इस शेर में शायर का क्या आत्म प्रशंसा का है जो भाव यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो ये थी अपनी गज़ल और रुबाइयाँ फ़िराक साहब की। नीचे जो शब्दार्थ है देखिए यहाँ पर, ये ज़रूर ध्यान में रखना। मैया मैं तो चंद्र खिलौना ले हो, पंक्तियाँ किसके, सूरदास की, ये पूछा गया परीक्षा के अंदर एक बार, तो ज़रूर ध्यान में रखिएगा इस पंक्ति को। और वियोगी होगा पहला कवि, आह से उपजा होगा गान, और उमड़ कर आंखों से चुपचाप बही होगी कविता अनचान, सुमित्रा नंदन पंत। ठीक है, ध्यान में रखना। और शीश उतारे भूई धरे तब मिली है करतार, ये कबीर की पंक्ति। तीनों पंक्तियां बहुत मोस्ट और हर बार कई बार पूछी गई है परीक्षा के अंदर, तो तीनों को जरूर ध्यान में रखिएगा, नोट कर लीजिएगा। और ये शब्द जो शब्दार्थ जो है ये मैंने आपको करवाए जब बता ही दिए। लाइक कर दें अभी तक नहीं किया है तो सभी दोस्तों के साथ सभी ग्रुप में जरूर शेयर करें ताकि वो भी जुड़कर लाभ ले सके। पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लीजिए, ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें ताकि हर वीडियो की सूचना मिलती रहे। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कवि आदि गणेश हिंदी नाम से, जिस पर पाँच हज़ार से अधिक लोग जुड़े हैं। उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, कवि आदि गणेश हिंदी नाम से हैं। वहाँ पर मैं सवाल वगैरह डालता रहता हूँ, सूचना भी डालता रहता हूँ। पढ़ाई को लेकर आप अगर डिमोटिव रहते हैं तो मेरा एक दूसरा यूट्यूब चैनल है आदि की आवाज़ नाम से। किस प्रकार टाइम टेबल बनाकर हम पढ़ सकते हैं, किस प्रकार खुद को मोटिवेट रख सकते हैं, सकारात्मक ऊर्जा के साथ में किस तरीके से हमेशा चल सकते हैं, तो आदि की आवाज़ यूट्यूब चैनल है, यूट्यूब पर सर्च कीजिए, इसको भी आप सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पर बहुत सारे पढ़ाई से संबंधित मोटिवेशनल वीडियो डाले गए। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।